हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to our YouTube channel English honours hub. So आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं environmental science theory into practice two का लेसन नंबर 18, जिसका नाम है disaster management. सो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है post disaster management and disaster mitigation. सबसे पहले हम जान लेते हैं कि disaster management क्या होता है। तो जब कोई भी डिज़ास्टर आता है, जैसे अर्थक्वेक, Flood या कुछ भी हो जाए, तो उस डिज़ास्टर को मैनेज करने का जो प्रोसेस है पूरा, उसी को disaster management कहते हैं। प्री डिज़ास्टर प्लान वो होते हैं जो कि हम डिज़ास्टर होने से पहले जो भी हम पूरे मैनेजमेंट करते हैं, काम करते हैं, उसे प्री डिज़ास्टर कहते हैं, प्री disaster management कहते हैं। और पोस्ट डिज़ास्टर प्लान्स वो होते हैं जो कि हम डिज़ास्टर आने के बाद जो प्लान करते हैं उसको कहते हैं। इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर droughts, flood, cyclone, earthquake, landslide, forest fire, ये सब आना काफ़ी नॉर्मल है और सभी नेचुरल कैलेमिटीज़ को पहले से प्रिडिक्ट करना भी पॉसिबल नहीं है, जिससे कि हम पहले से प्रिपरेशन सारी कर सकें। अगर कोई भी डिज़ास्टर आता है, उसे हम ढंग से मैनेज नहीं कर पाते हैं तो बहुत लोगों की लाइफ जा सकती है, प्रॉपर्टी जा सकती है, ह्यूमंस को सफ़र करना पड़ सकता है और वापस से नॉर्मल में रिस्टोर होना में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। पोस्ट disaster management के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व की जाती है, जैसे मेडिकल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाना, रिलीफ प्रोवाइड करवाना, शेल्टर, लोगों को वार्निंग्स देना एक्सेट्रा। अब आगे देखते हैं। आज के टाइम पे हमारे पास बहुत सारी टेक्निक्स है जिससे कि हमें पता चल जाता है कि कोई नेचुरल डिज़ास्टर आने वाला है और ये अब ज़्यादा एक्यूरेट हो गए हैं पहले से प्रिडिक्शन करने के लिए। बट इसका मतलब ये नहीं है कि सारे ही डिज़ास्टर हम प्रिडिक्ट कर पाए पहले से। यहाँ पे disaster mitigation important role play करता है। मिटिगेशन मतलब कि एक सस्टेन्ड एक्शन लेना जिससे कि लॉन्ग टर्म वल्नरेबिलिटी ना झेलनी पड़े ह्यूमन लाइफ को और प्रॉपर्टी भी प्रॉपर्टी भी जल्द से जल्द रिकवर हो सके। इसके गोल्स हैं आइडेंटिफाई करना की इश्यूज़ को, फिर डेवलप करना रिकवरी स्ट्रैटेजी, आइडेंटिफाई करना पर डिज़ास्टर मिटिगेशन प्रोजेक्ट्स, और अपनी प्रिपरेशन कैपेबिलिटीज़ को और बढ़ाना। अब नेक्स्ट टॉपिक है डिज़ास्टर प्रिपरेशन। प्रिपेयर्डनेस का मतलब कि कोई भी डिज़ास्टर या थ्रेट आने वाला है तो उसकी हम पहले से प्रिपरेशन करके रखें, या फिर जैसे कि जो भी इमरजेंसी नीड्स पड़ने वाली है हमें, वो सारे रिसोर्सेज हम पहले से ही इकट्ठा कर लें। प्रिपेयर्डनेस का पहला ऑब्जेक्टिव है कि डिज़ास्टर का इम्पैक्ट उन लोगों पे कम किया जाए जो कि सबसे ज़्यादा इफेक्टेड होते हैं, जैसे कि पुअर या हैंडीकैप्ड लोग, और इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट और रिलीफ दिया जाए। सेकंड ऑब्जेक्टिव है कि सिस्टम की कैपेसिटीज़ और कैपेबिलिटीज़ को और स्ट्रेंथन करना। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है multi disciplinary and multi sectoral nature of disaster management. Disaster management एक मल्टी डिसिप्लिनरी एरिया है, मतलब इसके अंदर बहुत सारे फील्ड की नॉलेज चाहिए और ये मल्टी सेक्टरल भी है क्योंकि इसके अंदर administrator, scientist, planners, volunteers, committees सब इन्वॉल्व हैं। सबसे ज़्यादा disaster management की रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट गवर्नमेंट के हाथों में होती है और सेंट्रल गवर्नमेंट का ये काम है कि वो अप्रोप्रिएट मेजर्स ले रेस्क्यू, रिलीफ एंड प्रिपेयर्डनेस के फील्ड में। अब है guidelines for effective management of mitigation programme, मतलब कि मिटिगेशन प्रोग्राम को इफेक्टिवली रन करने के लिए क्या-क्या गाइडलाइंस हैं। तो पहला है कि प्री डिजास्टर मिटिगेशन हेल्प करेगा फास्टर रिकवरी में और इम्पैक्ट्स जितने भी है डिजास्टर की वजह से उसको भी कम करेगा। मिटिगेशन मेजर्स लेते वक्त हमें ध्यान रखना है कि नेचुरल और कल्चरल एसेट्स जो है कम्युनिटी के वो प्रोटेक्टेड रहें। जो लोग ज़्यादा इफेक्टेड हुए हैं डिज़ास्टर से उनकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करना। किसी भी मिटिगेशन प्रोग्राम की पार्टनरशिप होनी चाहिए government, scientific, private sector, NGO और कम्युनिटी के बीच में। अब है मेन एलिमेंट स्ट्रैटेजी। तो डिज़ास्टर मिटिगेशन का मेन फोकस है कि जो भी हैजार्ड्स हुए हैं डिज़ास्टर की वजह से उनको कम करना, उसके जो डायरेक्ट इफ़ेक्ट्स है उनको कम करना। बेस्ट एग्जांपल है मिटिगेशन का कि हम डैम्स बना सकते हैं जिसकी वजह से Flood नहीं आएँगे। अब नेक्स्ट टॉपिक है main elements of mitigation strategy. तो पहला है risk assessment and vulnerability analysis, मतलब कि सबसे पहले हमें हॉटस्पॉट एरियाज ढूंढने हैं, वो एरिया जहाँ पे रिस्क सबसे ज़्यादा है और जहाँ पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुआ है जो एरिया, वो ढूंढना है हमें, आइडेंटिफाई करना है। दूसरा एलिमेंट है applied research and technology transfer.
जब हमने आइडेंटिफाई कर लिया तो उसके बाद हम उस पर रिसर्च करेंगे कि यहाँ पे क्या क्या हम कर सकते हैं जिससे कि यहाँ पे इम्प्रूवमेंट आए। तीसरा है पब्लिक अवेयरनेस, लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलाओ कि लोग क्या कर सकते हैं अपने लेवल पे इसको कम करने के लिए। फोर्थ है इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म, मतलब कि एक परमानेंट disaster management फ्रेमवर्क बनाना जिसके अंदर हर एक डिपार्टमेंट को अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी जाएंगी और स्पेशलाइज्ड ग्रुप्स एंड एक्सपर्ट्स को बुलाना जिससे कि वो इम्प्लीमेंट कर सके अलग अलग mitigation strategies. फिफ्थ है incentives and resources for mitigation, stable resources provide करना मिटिगेशन प्रोग्राम्स के लिए। सिक्स्थ है land use planning and regulation, मतलब जिन एरिया में Flood आया है, कुछ भी डिजास्टर हुआ है तो लोगों को अवेयर करना कि वो जगह वो लोग यूज़ ना करें। सेवेंथ है hazard resistant design and construction, मतलब कि बिल्डिंग साइट्स को केयरफुली चूज़ करना और फिर वहाँ पे डिजास्टर रेजिस्टेंट कंस्ट्रक्शन टेक्निक का इस्तेमाल करना जिससे कि बिल्डिंग्स और स्ट्रॉन्गर बने और वो नेचुरल डिजास्टर को सह सके। एट्थ पॉइंट है structural and constructional reinforcement of existing buildings, मतलब कि पुरानी जो बिल्डिंग्स हैं, एग्जिस्टिंग बिल्डिंग्स, उनको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना by inserting walls, reinforcing frame system, designing electrical equipment above flood level, ensuring water storage tanks जो कि स्ट्रॉन्ग विंड सह सके, अर्थक्वेक एंड फ्लड्स। अब नेक्स्ट टॉपिक है causes, effect and mitigation measures of the disasters in India. पहला है Flood. Flood तो आप सबको पता ही है, बाढ़ आ जाना जब वाटर लेवल बढ़ जाता है। Flood नेचुरल, इकोलॉजिकल या एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर किसी भी वजह से हो सकता है और ह्यूमन एक्टिविटीज़ जैसे डिफॉरेस्टेशन करना, ये सब भी फ्लड्स की वजह हो सकती है। साथ ही साथ हैवी रेनफॉल मेन कॉज है फ्लड्स का। और इंडिया मोस्ट अफेक्टेड कंट्री है इस वर्ल्ड में जहाँ पे Flood आते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इफ़ेक्ट्स क्या हैं इसके। फ्लड्स की वजह से उन लोगों को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है जो कि लो लाइंग एरियाज़ में रहते हैं, क्योंकि उनके जो घर है और प्रॉपर्टीज़ है वो सब वॉश अवे हो जाती हैं। ज़्यादातर Flood के शिकार रूरल लोग ही होते हैं या फिर वो लोग जो कि इकोनॉमिकली पुअर हैं। तो अब हम मिटिगेशन मेजर्स देखते हैं। तो पहला है रेगुलरली वाटर को रिलीज़ करना रिजर्वायर्स से।
मॉनसून के बाद, जिससे कि फ्लडिंग ना हो सके। दूसरा कि हम एम्बैंकमेंट्स और Flood वॉल्स बना सकते हैं जिससे कि रिवर्स ओवरफ्लो नहीं करेंगी उनके बैंक से। और हम इम्प्रूव कर सकते हैं रिवर फ्लो कंडीशंस को और इरोजन कंट्रोल मेजर्स इम्प्लीमेंट कर सकते हैं जिससे कि रिस्क ऑफ फ्लडिंग कम होए। और फिफ्थ है इम्प्रूव ड्रेनेज इम्प्रूव कर सकते हैं। कुछ Flood प्लेन मैनेजमेंट दे रखे हैं जैसे कि Flood इंश्योरेंस करवा सकते हैं, Flood फोरकास्टिंग कर सकते हैं और वार्निंग दे सकते हैं लोगों को पहले Flood आने से। वेटलैंड्स मैनेज करना। फिर आगे वही बता रखा है कि हम Flood को कैसे रोक सकते हैं, डैम और रिजर्वायर्स बना के, एम्बैंकमेंट्स, Flood वॉल्स बना के, natural detention basin, channel improve करके, drainage improvement, diversion of flood waters. अब है पोस्ट Flood मैनेजमेंट। तो जब Flood आ गया तो हम पहला काम कर सकते हैं कि speedy restoration of road, rail routes and postal services. Normal water supply देना अफेक्टेड एरियाज में बाय अरेंजिंग टैंकर्स अरेंज कर सकते हैं उनके लिए। प्रॉपर अरेंजमेंट्स देना, प्रॉपर अरेंजमेंट्स करना, supply of food, shelter, clothing इन सब के लिए, पुअर पीपल के लिए। सप्लाई करना पेट्रोलियम एंड केरोसिन ऑयल। एक सर्वे टीम भेजना ये देखने के लिए कि अफेक्टेड पॉपुलेशन को क्या क्या दिक्कतें हो रही हैं, फिर उस हिसाब से अरेंजमेंट करना। अरेंजमेंट्स जो कि हम ड्यूरिंग एंड आफ्टर Flood कर सकते हैं, पहला ऑर्गेनाइजिंग रेस्क्यू ऑपरेशन, दूसरा कि लोगों के लिए शेल्टर अरेंज करना, रिलीफ कैंप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, बेसिक चीज़ें जैसे कि drinking water, sanitation, public health care facilities, ये सब प्रोवाइड करवाना। लोगों को भेजना ये देखने के लिए कि क्या क्या झेलना पड़ रहा है उन्हें और उनकी मदद करना। इमरजेंसी रिलीफ देना अफेक्टेड पीपल को। डेली रिपोर्ट तैयार करके मास मीडिया के थ्रू सबको करेक्ट इन्फॉर्मेशन पहुंचाना। होमलेस को घर देना, रहने की जगह प्रोवाइड करवाना, हेल्थ मेजर्स करना। अब नेक्स्ट है Earthquakes. Earthquakes तो आपको पता ही है, टेक्टोनिक मूवमेंट की वजह से अर्थक्वेक आता है। अर्थक्वेक की इंटेंसिटी हम मेजर कर सकते हैं रिक्टर स्केल से, बट एज ऑफ नाउ अभी कोई भी प्रिडिक्टिंग नहीं है जिससे कि हम प्रिडिक्टिंग मेजर नहीं है जिससे कि हम अर्थक्वेक प्रिडिक्ट कर सके। अर्थक्वेक जो है वो घर कोलैप्स कर देते हैं जिसका पुअर कंस्ट्रक्शन हो रखा हो। अर्थक्वेक को प्रिडिक्ट करने के लिए नंबर ऑफ जियोफिजिकल और जियोकेमिकल पैरामीटर्स को ध्यान में रखना होता है, जैसे कि लैंड डिफॉर्मेशन, टिल्ट स्ट्रेन, ये सब इंपॉर्टेंट चेंजेस है जिसको ऑब्जर्व किया जाता है अर्थक्वेक से पहले। दूसरा कि नंबर ऑफ स्मॉल शॉक बढ़ जाते हैं मेन अर्थक्वेक आने से पहले, वेलोसिटी, रेजिस्टिविटी, रेडॉन, ये सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ती है अर्थक्वेक से पहले, मतलब प्रिडिक्ट करने के लिए ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। अगर government, local NGOs, local community सब साथ में काम करेंगे, इनका कोऑर्डिनेशन अच्छा होगा, तो ह्यूमन सफरिंग थोड़ी कम हो जाएगी और लोगों को भी थोड़ा रिलीफ मिलेगा। नेक्स्ट है Cyclones. साइक्लोन भी आपको पता ही है, ओपन ओशन के बीचों बीच इंटेंस डिप्रेशंस फॉर्म हो जाते हैं जो कि फिर लैंड की तरफ आते हैं और काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होता है इसकी वजह से। Indian Ocean one of the six major cyclone prone region है वर्ल्ड का। डैमेज डिपेंड करता है कि साइक्लोन की इंटेंसिटी क्या है। disaster management को तीन main characteristics and effect of cyclone को रिड्यूस करने का एम रखना चाहिए। पहला है high speed winds, storm surge and floods caused by heavy and widespread rainfall. Cyclone को ढंग से मैनेज करने के लिए ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। हमें समझ में आना चाहिए formation, development, structure and movement of cyclone. हमारे में कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि हम साइक्लोन को डिटेक्ट कर सकें। हमारे में इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि हम उसके मूवमेंट को डिटेक्ट कर सकें, उसके बिहेवियर को कर सकें और फिर लोगों को टाइम पे वार्न कर सकें। मेजर्स लेना साइक्लोन प्रिपेयर्डनेस का एडवांस में और साइक्लोन जब आ रहा है उसके दौरान भी, रिलीफ और रिहेबिलिटेशन देना साइक्लोन के बाद, और हैजार्ड मिटिगेशन पॉलिसी को लेके आना। अब मिटिगेशन मेजर्स है installation of early warning system, पहले से ही लोगों को वार्न कर देना, कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, शेल्टर बेल्ट्स डेवलप करना, परमानेंट हाउसेस बनाना, लोगों को एजुकेट करना on land use control and settlement planning. अब है Landslides. Landslides हिमालय रीजन में काफ़ी कॉमन है। जब रॉक, डर्ट और बाकी अदर मटेरियल्स माउंटेन साइड से स्लाइड हो जाते हैं तब लैंडस्लाइड होता है। ये काफ़ी सारे रीज़न की वजह से हो सकता है, बट मेन रीज़न है इसका ग्रेविटी। अदर फैक्टर्स भी हो सकते हैं जैसे कि इरोजन फ्रॉम रिवर्स, ग्लेशियर या वेव्स, या फिर ह्यूमन एक्टिविटीज़ भी हो सकते हैं रीज़न जैसे कि कंस्ट्रक्शन। लैंडस्लाइड कुछ सडन चेंजेस की वजह से भी आ सकते हैं जैसे कि अर्थक्वेक आ गया या फिर ग्रेजुअल चेंज जैसे कि इरोजन। अब आगे देखते हैं मेजर्स क्या-क्या है लैंडस्लाइड प्रिवेंट करने के लिए। वो है ड्रेनेज मेजर्स लेना, इरोजन कंट्रोल मेजर्स जैसे कि बैम्बू चेक डैम्स, Terracing, rockfall control measures जैसे कि ग्रास प्लांटेशन, डिफॉरेस्टेशन ना करना, इम्प्रूव करना फॉरेस्टेशन को, ये सारे मेजर्स हेल्प कर सकते हैं लैंडस्लाइड से बचने में। अब है Tsunami. जब टेक्टोनिक Earthquakes सी के अंदर आते हैं तो सी के ऊपर जो वाटर है वो डिस्प्लेस हो जाता है अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन से, जिसकी वजह से Tsunami आती है। जब एक लार्ज एरिया सी फ्लोर का एलिवेट होता है ऊपर की तरफ तो Tsunami क्रिएट होती है। जो वेट है वाटर का वो काफ़ी सारे ऑब्जेक्ट्स को क्रश कर सकता है जो भी उसके सामने आए। कभी कभी तो इतना खतरनाक होता है कि बिल्डिंग्स, उनके फाउंडेशन सबको गिरा देता है। अब आगे है कि हम इस डिज़ास्टर के साथ कैसे डील करें। नेचुरल डिज़ास्टर सडनली आ सकता है, अनएक्सपेक्टेडली आ सकता है, वार्निंग के साथ भी आ सकता है और वार्निंग के बिना भी आ सकता है। और इसका असर सोशल, इकोनॉमिक और कम्युनिटी लाइफ तीनों पे पड़ता है। लार्ज नंबर ऑफ एजेंसीज जैसे कि revenue, police, health, transport, electricity, fire brigade, ये सब डिज़ास्टर के साथ डील करने में बहुत हेल्प करती हैं। कितनी जल्दी हम डिज़ास्टर से बच जाते हैं वो डिपेंड करता है कि लोकल और सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे काम कर रही है, क्या वो लोगों को सही फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही है टाइम पे या नहीं। तो ये पूरा लोकल और सेंट्रल गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। तो यहीं पे हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। आई होप आपको सब समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like, comment, share and subscribe करते हुए जाना। Thanks for watching.
खत्म, bye bye, tata, good bye.